गुड इवनिंग एवरीवन आज जो आपके सामने टॉपिक लेकर के आए हैं वो है Active एंड passive. तो देखिए, Active एंड passive का जो फॉर्मूला होता है वो रहता है subject plus helping verb plus main verb plus object. और passive जो कन्वर्ट करते हैं Active टू passive, तो ऑब्जेक्ट पहले आता है, helping verb plus main verb third form plus by plus subject. ये ध्यान रखना है, passive में जो मैन वर्ब है वो हमेशा थर्ड फॉर्म में रहेगी। इसके बाद मैं आपको ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से समझाना चाह रही हूँ। जो Active में हमारा सेंटेंस है I kill a snake, I kill a snake, तो इसको कन्वर्ट किया हमने। आई हमारा क्या है, सब्जेक्ट है, किल हमारी मैन वर्ब है, ए स्नैक ऑब्जेक्ट है। हम ऑब्जेक्ट को आगे लेकर के आएंगे, ए स्नैक इज किल्ड। मैंने बताया आपको passive वॉइस में मैन वर्ब जो है वो थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी और आई बाय मी में कन्वर्ट हो गया है, क्योंकि ये सब्जेक्टिव से ऑब्जेक्टिव केस में कन्वर्ट हो गया है। Change of persons as subject object is change into subject I है तो ऑब्जेक्ट में मी में चेंज होगा, वी है तो अस में, यू तो यू में, ही हिम में, सी हर में, दे देम में, any name name as it रहेगा। इसके बाद सब्जेक्टिव, पजेसिव और ऑब्जेक्टिव केस हमको याद रखना है। I, my, me, we, our, us, you, your, you, he, his, him, she, her, her, they, their, them. अब जब हम आगे चलेंगे तो ये चार्ट मैंने आपके लिए तैयार किया है। Change of tenses from active to passive. The following table will show the change of tenses. देखिए, आ, सबसे बहुत आवश्यक जो बात है वह यह है कि Active passive के लिए आपको टेंस आना अति आवश्यक है। तो मैंने यहाँ Active वॉइस में भी टेंस जो है वो एक चार्ट के रूप में यहाँ शो कर दिया है और passive वॉइस में कैसे चेंज हो रहा है उसको भी शो किया है। तो इसको यदि बेटा आप याद कर लोगे तो कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।